इस समय हम डीएनडी के यमुना पुल पर हैं और यहाँ पर हम आपको क्यों लाए हैं? इसलिए लाए हैं क्योंकि यहाँ पर यमुना उफान पर है। आप देख सकते हैं कि किस तरह से पानी चढ़ा हुआ है और पीछे जो स्ट्रक्चर दिख रहा है वो rrts का है। rrts का काम पूरी तरीके से रुक गया है क्योंकि रैपिड रेल का यहाँ पर एक लंबा पुल बन रहा है। और यहाँ की अगर हम बात करें तो ये जगह डीएनडी फ्लाईओवर के पास में पड़ती है। डीएनडी फ्लाईओवर और इसके पास का जो नज़ारा है वो हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ हम आपको बता दें, हथनी कुंड से तीन लाख क्यूसेक पानी और छोड़ा जा चुका है और लगातार पानी का प्रवाह बढ़ता हुआ सारे के सारे अवरोध रोके जा चुके हैं, कहीं भी पानी को रोका नहीं जा रहा है। और यहाँ पर जो मटमैला रंग दिख रहा है आपको, वो दिखा रहा है कि किस तरह से पहाड़ों में जबरदस्त बारिश हुई है और यह जबरदस्त बारिश कहीं ना कहीं इस पानी को बढ़ाने का काम कर रहा है। मैं आपको बता दूं कि उत्तरकाशी का हर की दून का इलाका है जहां पर जबरदस्त बारिश चल रही है। साथ ही साथ यहां जिस जगह को मैं दिखा रहा हूं वो जगह यमुना का फ्लड प्लेन है और बहुत दिनों बाद ऐसा हुआ है जब इतना पानी यमुना में देखा जा रहा है। यहाँ पर जो काम आप देख रहे हैं वो रैपिड रेल का काम है। बयासी किलोमीटर लंबी लाइन बनाई जा रही है जो सराय काले खां से लेकर मेरठ के बीच में रैपिड रेल को चलाएगी और यहाँ पर पुल के निर्माण का कार्य चल रहा है। यहाँ पर अगर हम पहले की बात करें तो कहीं ना कहीं पानी को रोका गया था, पानी काफ़ी सुस्त रफ्तार में यहाँ पर चलता था, इतना पानी था नहीं। और यहाँ जैसे जैसे पानी का स्तर बढ़ा है वैसे वैसे काम पूरी तरीके से बंद हो गया है। और यह यमुना का विकराल रूप हम आपको दिखा रहे हैं। और जो मौसम विभाग का कहना है कि उत्तराखंड और आसपास के इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। कई जगहों पर जबरदस्त बारिश का दौर चल रहा है और इस वजह से यमुना के कैचमेंट एरिया में लगातार बारिश हो रही है। और यह जो बारिश है वो कहीं ना कहीं दिखा रही है कि यमुना का जो लेवल है वो लगातार बढ़ रहा है। आज की अगर हम बात करें तो 207.49 मीटर के लेवल तक यमुना पहुंच चुकी है और रात को और ऊपर जाने की आशंका है। और यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, आसपास के इलाकों में भी धीरे-धीरे करके पानी चढ़ रहा है। जगह-जगह झुग्गी झोपड़ियां हैं, इलीगल अतिक्रमण है, यानी यहाँ पर जो लोग यमुना के पेटे में रह रहे हैं उनको हम साफ-साफ कह सकते हैं कि वो अनधिकृत रूप में रह रहे हैं, यहाँ पर उनको नहीं होना चाहिए। और लेकिन सरकार की जिम्मेदारी है कि उनको सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाए और यहाँ जो काम है वो सारा किया जा रहा है। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि यमुना के पानी में धीरे-धीरे करके दो से तीन दिनों के भीतर कमी आएगी। जब कमी आएगी तब हम कह सकते हैं यमुना का उफान कम होगा, तब ये लेवल घट जाएंगे।
यहाँ से यानी Delhi से आगे यमुना सीधा सीधा आगरा पहुंचती है, मथुरा पहुंचती है और उसके बाद हम कह सकते हैं इटावा होते हुए यमुना चंबल से मिलती है और चंबल के बाद हम कह सकते हैं यमुना सीधा इलाहाबाद पहुंचती है, जहां गंगा से मिलती है, गंगा से संगम होता है। तो यमुना के पानी में जो उफान है वो आसपास के इलाकों में बाढ़ ला सकता है। और यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से rrts का काम रुका हुआ है, क्योंकि यहाँ पर जो साइट ऑफिस है वहाँ पर लोगों को इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि पानी उनके कार्यालय में घुस जाएगा, उनके ऑफिस में घुस जाएगा और उसके बाद ये काम पूरी तरीके से रोक देना पड़ा है। तो यहाँ हमारे तमाम दर्शक जिनको मैंने बार-बार दिखाया है कि किस तरीके से रैपिड रेल का काम चल रहा है, तो रैपिड रेल के काम में कहीं ना कहीं बाधा आई है और जब यमुना का उफान कम हो जाएगा तब दोबारा काम शुरू होगा। तो यहाँ मैं आपको बता दूं यमुना उफान पर है, लगातार इस पर नज़र रखी जा रही है। कैमरामैन हीरा मंडल के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, Delhi.